कल एक छोटा सा लाइव सेशन ऑर्गेनाइज किया था हमने यूट्यूब के ऊपर, जिसमें हमने एसबीआई को काफ़ी डिस्कशन किया था उसके ऊपर। सो, देखिए इसको सबसे पहले हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर कन्वर्ट कर लेते हैं। प्रीवियस मेरा एक हाई है, हम इस हाई को मार्क करेंगे एंड आज के ट्रेडिंग ट्रेडिंग सेशन में भी जो हमारा लेवल यूज़ हुआ था और कल भी हमने जिस लेवल का यूज़ किया था वो मेरा आ, ये वाला लेवल था, एग्जैक्ट हाई। ओके, इसके पास से ही हमें कंफर्मेशंस और कन्विक्शन लेनी थी कि यहाँ से प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिर सकता है या फिर इसके अंदर क्या ट्रेड डायरेक्शन बनेगा मेरा। सो एग्जैक्ट पॉइंट्स ये थे। अभी लोअर टाइम फ्रेम पर जब हम आएंगे तो देखिए कल के मेरे सेशंस और आज के, एक तो ये वाली रेंजेस को हम डिलीट कर देते हैं, एग्जैक्ट सही है। कल का जो हाई था हमारा वो मेरा आज का एंट्री पॉइंट बना एंड स्टॉप लॉसेस मेरा आज का स्विंग हाई था। एंड टारगेट्स के लिए डाउन साइड के कुछ रेंजेस थी, जैसे कि एक तो डाउन साइड के पॉइंट्स लाइक मेरे अगर हम देखते हैं तो सपोर्ट्स ये वाले सपोर्ट थे एंड अगर इन्हीं सपोर्ट्स को हम आगे की तरफ और फॉरवर्ड कर देते हैं तो आपको एग्जैक्ट आज का टारगेट पॉइंट मिल जाएगा। एक्चुअली यही टारगेट हमारा कल का भी था। सो कल वो टारगेट नहीं मिला और आज एग्जैक्ट उसी रेंज पर हमने जितने भी प्रॉफिट्स थे सारे के सारे बुक कर लिए थे। सो ओवरऑल हमारा ये आज का ट्रेडिंग सेटअप था जो कि काफ़ी एक अच्छा ट्रेड सेटअप मिला। कल का जितना भी पेंडिंग टारगेट था आज हमको अचीव हुआ। ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। सो ट्रेड बुक में सबसे पहले तो लॉगिन करते हैं इसको। So espresso, okay, and login issues, perfect. So ID and password, so ID और पासवर्ड इसके अंदर डालते हैं। So okay, line login, okay perfect, we are entered. So यहाँ से ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। सो परफेक्ट, 1190 क्वांटिटीज़ के साथ हमने आज का ट्रेड ये अपना एग्जीक्यूट किया था एंड एंट्री जो ली थी पाँच सौ चवालीस रुपये सत्तर पैसे पर एंट्री थी, five double four point seven zero पर। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। परफेक्ट, स्टॉप लॉस ऑर्डर देख सकते हैं आप यहाँ पर five four six point eight zero के स्टॉप लॉसेस ऑर्डर में जितने प्रॉफिट्स थे हमारे five three two point seven zero पर सारे प्रॉफिट्स बुक कर लिए थे। परफेक्ट, लगभग ट्वेल्व पॉइंट पॉइंट्स के आसपास का प्रॉफिट हमने आज के सेशन में एस बी I N के अंदर अचीव किया था। लगभग लगभग करीब दो परसेंट से ज़्यादा का टारगेट था। एंड पोजीशन बुक देखेंगे, प्रॉफिट आप देख सकते हैं ओवरऑल जो आज का प्रॉफिट है फोर्टीन थाउजेंड प्लस का प्रॉफिट था। एक डिसेंट प्रॉफिट और एक सेटिस्फाइड प्रॉफिट हमारा इस वीकेंड का। एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं इसको भी। परफेक्ट, फोर्टीन थाउजेंड प्लस के आसपास का प्रॉफिट है जो कि एक सफिशिएंट प्रॉफिट हमारा आज के सेशन का, फ्राइडे के सेशन का रहा। Okay, so thank you. And अब हम बढ़ेंगे अपने charts की तरफ एंड charts के ऊपर डिस्कशन करेंगे, उनको मार्किंग समझेंगे, हायर टाइम फ्रेम की साइकोलॉजी समझेंगे, लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस को देखेंगे एंड लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस को समझने की कोशिश करेंगे। Okay, so thank you and welcome to the studio.
एसबीआई को कल का अगर वीडियो आपने नहीं देखा तो कल का वीडियो आप देख सकते हैं। कल हमने जो वीडियो अपलोड किया था सेशन वाला, लाइव सेशन का, अगर आपने वो नहीं देखा तो आप देख सकते हैं। कल ठीक ठाक एनालिसिस हमने एसबीआई के अंदर की थी एंड उसको अगर नज़रअंदाज करते हैं तो एस बी आई के अंदर आप एक चीज़ ये देख सकते हैं। फिलहाल अगर कोशिश करें कल वाला वीडियो देखें तो काफ़ी कुछ आपको समझ में आ सकता है अगर आप एस बी आई का ये ट्रेड समझना चाहते हैं तो, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं उसको। एंड यहाँ पर हम लोग देखते हैं जितनी भी रेंजेस हैं इन सबको हम डिलीट कर देंगे। एसबीआई के अंदर आपको याद होगा एसबीआई इस वक्त अपने लाइफ टाइम हाई के ऊपर ट्रेड कर रहा है। एंड प्रीवियस, क्योंकि ये एग्जैक्ट स्विंग हाई जो हमारा है, जो रेंज अभी हमने ड्रॉ की है 542.30 की, ये बिल्कुल इसका लाइफ टाइम हाई था। लेटेस्ट जो स्विंग है अगर इसने ब्रेक नहीं किया होता तो मेरा इस वक्त का जो हाई था वो 542.30 था, यानी कि प्रीवियस वाला 2021 का। एंड 22 में एक ये हाई लगा है जिसका हाई है हमारा 546.40, यानी कि पाँच रुपये से हमारा एक हाई और मेंटेन हुआ है एसबीआई के अंदर। वापस आ जाते हैं हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर। ओके, तो एक तो ये वाला हाई था। अब आप देखेंगे कि फर्स्ट ऑफ फरवरी की कैंडल एक इंपॉर्टेंट कैंडल है, बिकॉज यहाँ पर थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी के बाद में प्राइस ने एक गैप अप ओपनिंग दी, एक स्ट्रॉन्ग ओपनिंग दी और प्राइस ने यहाँ से अपना एक हाई लगाया था। बट एक गैप अप ओपनिंग दे देने के बाद प्राइस मेरा अप में जाकर के सीधे नीचे गिर गया। <laughs> यहाँ से प्राइस मेरा अप गया और वापस नीचे गिर गया। उसके बाद में तीन दिन हो गए हैं आज। अगर हम थर्टी फर्स्ट ये और ये वाली कैंडल ले ले तो तीन दिन हो चुके हैं, प्राइस हाई लगाता है गिर जाता है, हाई लगाता है नीचे गिर जाता है। यही देखते हुए ही हमने कल भी इसको शॉर्ट किया था एंड आज भी हमको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली जिस वजह से हमने इसको आज के दिन भी ट्रेड किया। वॉल्यूम्स को हाइड कर देते हैं एंड यहाँ पर हम फर्स्ट ऑफ फेब्रवरी का हाई मार्क कर लेंगे 543.95। ये एक रेंज निकल करके आएगी हमारी, आप इसको याद रखिएगा। जस्ट बिकॉज ऑफ कि यहाँ पर एक गैप अप ओपनिंग होने के साथ साथ प्राइस मेरा नीचे की दिशा में गिर गया था और अभी तक भी जो प्राइस हमारा ट्रेड किया है लास्ट टू ट्रेडिंग सेशन में हमारा फर्स्ट ऑफ फरवरी के हाई से ही रिजेक्ट होकर के प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिरा। आप माइन्यूट प्राइस एनालिसिस करेंगे, कुछ पैसों से कीजिएगा। फर्स्ट ऑफ फरवरी का है, यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ फरवरी का है 543.95, सेकेंड फरवरी का हाई 544.25 बढ़ा है और अब देख रहे हैं थर्ड ऑफ फरवरी का हाई फिर ब्रेक हुआ है 544.70, यहाँ पर 544.25 है और यहाँ पर 544.70, 50 पैसे से अप डाउन हुआ है। और आज की ट्रेडिंग सेशन में और ज़्यादा है, एक नया हाई लगा है। एंड आज का हमारा जो स्टॉप लॉस लगा हुआ था जस्ट स्विंग हाई था एंट्री लेने से पहले। यहाँ पर जो हमने अपनी एंट्री ली थी प्रीवियस डे का जो हमारा हाई था, जब आप यहाँ पर देखेंगे, चलिए वापस लोअर टाइम फ्रेम पर चलते हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा, बिकॉज बहुत मेहनत लगती है इस तरह की वीडियोस बनाने में, आप लोगों के साथ उसको शेयर करने में एंड एनालाइज करने में। ओके, तो सपोर्ट करते रहिएगा एंड आगे बढ़ते हैं। कल हमारा इस एक कैंडल ने हाई लगाया था, बारह बजकर पचास मिनट की कैंडल ने एक हाई लगाया था।
हमने इस 12:50 की कैंडल का हाई मार्क कर लिया 544.70। जैसे ही प्राइस ने एक हाई लगाया, क्योंकि कल का हाई था ना ये वाला, एक स्विंग भी था, अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो क्या करना होगा, नॉर्मल मार्केट में अप डाउन और अप इस तरह से। बट मार्केट ने क्या किया है, एक अप डायरेक्शन दिखाया। यहाँ से बहुत आराम से समझने की कोशिश कीजिए, इसको कोई जल्दबाजी नहीं है। वीडियो अगर समझ में नहीं आता है तो एक बार दो बार आप इसको रिवाइंड करके देख लीजिए। कुछ अगर कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, पूरी कोशिश करेंगे कि आपके जितने भी क्वेश्चन हैं उनका आंसर करें। प्राइस ने एक हाई लगाया यहाँ पर, वापस देखिए स्विंग लगाने की बजाय प्राइस मेरा कल की रेंज के अंदर आकर के क्लोज कर देता है इस वाली कैंडल के थ्रू। 935 में प्राइस मेरा वापस अंदर आ जाता है। एग्जैक्ट इसी समय में अगर आप कंफर्मेशंस लेना चाहते हो तो आप निफ्टी का चार्ट एक बार देख सकते हो। मॉर्निंग में देखिए हमने आप लोगों को बजाज फिनसर्व का स्टॉक दिया था, ये वाली एक रेंज मार्क करके, वापस दोबारा उस जगह पर प्राइस गया नहीं है और अपने सपोर्ट्स तक आया है और प्राइस ने एक अच्छा खासा टारगेट हमको 1% से ज़्यादा का मूव दिया है। यहाँ से लेकर के यहाँ तक देखिए 1.23% का मूव हमको मिला। ओके, तो जो भी stocks वगैरह हम देते हैं उसको आप देखा करिए, अपनी खुद के एनालिसिस उसके अंदर कीजिए, आपके एंट्रीज की कंफर्मेशंस, स्टॉप लॉसेस की कंफर्मेशंस उसके अंदर डिफाइन कीजिए, अपने मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग अपना स्टॉप लॉस लगाइए, टारगेट बुक कीजिए। आप टेलीग्राम ग्रुप मेरा ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। बजाज फिनसर्व को भी हमने उसी में दिया था। कोशिश करते हैं रोज़ के हम वहाँ पर कुछ हाई प्रोबेबिलिटीज़ के stocks हम मॉर्निंग में प्रोवाइड कर दें आपको। वापस टॉपिक पर चलते हैं, हम यहाँ पर ओपन कर रहे थे निफ्टी का chart, Nifty bank. Okay, market up side की तरफ गई है 935 एंड उसके पहले की कैंडल 930 की। प्राइस ने 930 पर एक हाई लगाया है एंड हाई लगा देने के बाद में प्राइस उस रेंज के ऊपर नहीं निकल पाया, अपनी रेंज के अंदर ही ट्रेवल करने लगा। मतलब कि यहाँ से भी हाइस, क्या हम लोग यहाँ पर कंफर्मेशन किस तरह के ले सकते हैं कि प्राइस ने हाइस लगाने बंद किए हैं और वापस प्राइस अपने लोज लगा रहा है। यहाँ से भी हाइस लगने बंद हुए हैं, निफ्टी ने भी हाइस लगाने बंद किए थे एंड वापस से प्राइस भी मेरा एसबीआई का हम देख रहे हैं कि अपने लाइफ टाइम हाई से ये रिजेक्ट हो रहा है, कल की रेंज के अंदर आकर के ये ट्रेड करने लगा। हमने सिंपली इसके अंदर क्या किया है कि जैसे ही 935 की कैंडल ने अंदर की तरफ क्लोजिंग दी, हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। सेम प्राइस मेरा था जो कि कल की बारह बजकर पचास मिनट की कैंडल का हाई है, वही मेरा आज का एंट्री पॉइंट बना था। एंड स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगाया था 546.70, 46.70, बस ये जो स्विंग हाई अपना स्विंग हाई को थोड़ा सा बफर दे करके यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगाया। कोई एक्स्ट्रा इसके अंदर एफर्ट हमने नहीं लगाया, एक सिंपल सा ट्रेडिंग सेटअप था। एंड टारगेट्स के लिए आपको मालूम है कि कल की जो अपनी रेंजेस थी वही हमारा आज का टारगेट बना 532.70, हमको वो रेंज याद भी है। ये रेंज हमारी कल की थी, ये कल का मेरा टारगेट था जो कि पेंडिंग पड़ा था। आज की मार्केट ने हमको पूरा का पूरा वो टारगेट दिया है। ज़्यादा इसके अंदर कोई हमने रॉकेट साइंस नहीं लगाई है, जस्ट कि प्राइस हमारा अपने एक लाइफ टाइम हाई से रिजेक्ट हो रहा है, बार बार रिजेक्ट हो रहा है। आज ही प्राइस देखिए अपने हाई से रिजेक्ट हुआ, ड्राइंग्स बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है। सो चलिए इसको बनाते हैं। एक ही हाई, ये स्विंग हाई था अपना, ओके। सो ये हाई प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है और वापस से अपनी रेंज के अंदर आके गिर रहा है, ओके। और फिर से एक नया हाई लग रहा है, लेकिन सस्टेन नहीं कर पा रही है। और इसके पहले आपको मालूम है कि प्राइस ने एक गैप अप ओपनिंग दी थी और फिर अंदर आकर के गिर गया था ये, है ना, वो ब्लैक कैंडल जो थी अपनी थर्टी फर्स्ट की। फिर से प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, फिर ये नीचे की दिशा में गिर जा रहा है। दो तीन बार ऐसा हुआ, गिर रहा है प्राइस। और आज भी मार्केट ने क्या किया, अप साइड में जाने की कोशिश की और फिर ये नीचे गिर गया। हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ अप साइड में जाने के बाद में जो पहली रिजेक्शन थी वहाँ पर हमने अपनी एंट्री ले ली। प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया, अप में जाने के बाद में जैसे ही प्राइस नीचे की दिशा में गिरने लगा और कल की रेंज के अंदर आकर के जैसे इसने एंट्री ली, हमने यहाँ पर अपनी एक पोजीशन डेवलप कर ली और स्विंग हाई का अपना स्टॉप लॉस लगा लिया। नियरेस्ट जो सपोर्ट पॉइंट थे मेरे वहाँ के अपने टारगेट हो गए। सो, ये अपनी आज की एनालिसिस थी एसबीआई को लेकर के। आई होप कि वीडियो आपको समझ में आया होगा, कुछ ना कुछ इससे आपने सीखा होगा। चैनल पर अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। आज का अपना ट्रेडिंग सेशन काफ़ी शानदार ट्रेडिंग सेशन रहा। कल की मार्केट एक साइडवेज मार्केट में हम फंसे हुए थे एंड आज की मार्केट ने एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमको दिया। I am happy. Friday का सेशन है, फैमिली के साथ अपने फ्रेंड के साथ पूरा वीकेंड एंजॉय कीजिए। मंडे को वापस से मार्केट स्टार्ट होगी और हम भी वापस से स्टार्ट होंगे। <laughs> So thank you and we will meet again.